नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं आपको आलू से मिलने वाले कुछ फ़ायदों के बारे में बताऊंगी। इसे इंग्लिश में पोटैटो कहते हैं और इसका वैज्ञानिक नाम सोलेनम ट्यूबरोसम होता है। आलू बहुत से पौष्टिक तत्वों से भरपूर होता है। आलू में सबसे अधिक मात्रा में स्टार्च पाया जाता है। इसमें पोटेशियम, विटामिन ए और सी भी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, आलू में मैग्नीशियम, फास्फोरस, आयरन और जिंक भी पाया जाता है। आलू के कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन, ग्लूकोज और एमिनो एसिड में बदलकर शरीर को तुरंत शक्ति प्रदान करते हैं। आलू खाने में तो स्वादिष्ट होते ही हैं, लेकिन इनमें कई औषधि गुण भी मौजूद होते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसका सेवन करने से क्या-क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। दोस्तों, इसे जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दिमाग के बेहतर कामकाज में ग्लूकोज लेवल, ऑक्सीजन की आपूर्ति, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के विभिन्न घटकों और कुछ हार्मोन्स, एमिनो एसिड और ओमेगा थ्री जैसे फैटी एसिड्स पर निर्भर करता है। दोस्तों, ये सभी चीज़ें आलू में पाई जाती हैं, इसलिए आप दिमाग के कामकाज को बेहतर बनाने के लिए आलू का सेवन कीजिएगा, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। आलू में मौजूद विटामिन्स, कैल्शियम और मैग्नीशियम गठिया रोगियों के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद माने जाते हैं। वहीं आलू में मौजूद विटामिन सी स्कर्वी रोग को रोकने में भी मददगार होता है, जो कि विटामिन सी की कमी के कारण हो जाता है। विटामिन सी और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के साथ-साथ पोटेशियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस और जिंक जैसे खनिज त्वचा के लिए अच्छे होते हैं। इसके अलावा कच्चे आलू का गूदा शहद के साथ मिक्स करके त्वचा और चेहरे को अच्छा बनाने के लिए काम कर सकता है। यह त्वचा पर मुहासों और निशानों का इलाज करने में भी मददगार होता है। यदि इसके गूदे को त्वचा के जले हुए हिस्से पर लगाया जाए तो यह बेहतर रूप से इलाज करता है। इसमें आलू के टुकड़े त्वचा को साफ और कोमल रखने के लिए, खासकर कोहनी के आसपास और हाथों के पीछे के लिए बहुत ही फायदेमंद माने जाते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।